हलो बच्चो मेरे नाम है देवशी शर्मा फ्रम स्वेकरियल एकाडमी और आज हम लेके आपके पास आएं है रियाक्शन मेकानिजम और गैनिक रियाक्शन के मेकानिजम का लेक्चर नंबर 6 जिसमे हम बात करेंगे नुक्लियोफिलिक सब्स्टिटूशन की अब अच्छे नुक्लियोफिलिक सब्स्टिटूशन पूरे सब्स्टिटूशन रियाक्शन का सबसे important part आपके लिए रहेगा काफी सवाल इससे आते हैं और इसकी depth में जाने से पहले हम SN1, SN2 ये सारी चीज़ें करने से पहले जो हमारा आज का lecture हुगा बहुत important रहने वाला है अगर आज के lecture में आपको doubt रहा in any case आपको doubt रहा तो आगे वारे lectures में कुछ दिक्कत आ सकती है तो आज के lecture को बहुत अच्छे से समझेंगे बहुत अच्छे समझेंगे बहुत interesting topic है जिसमें हम बात करेंगे एक खास चीज़ की leaving group की तो आज की सारी discussion रहने वाली है leaving group की ये क्या है, leaving group क्या है कैसे चीज़े पता लगेंगी वो lecture के दौरान सारी चीज़ें clear होती रहेंगी so let's start sorry, lecture number 7 in fact of reaction mechanism जिसमें हम बात कर रहे है nucleophilic substitution की अभी तक हम free radical substitution के दो lecture कर चुके है electrophilic substitution पे दो lecture कर चुके है सारी चीज़े clear होई है nucleophilic substitution सबसे important part है substitution का और basically चल क्या रहे है मेरे पास कोई अगर मैं short में बात करूँ थोड़ा short में निप्टा है तो मैं क्या बोलूँगा मेरे पास कोई compound है मान लो इसके पास किसी nucleophile ने attack किया अब nucleophile क्या है इसके लिए आपको nucleophile और electrophile पे यानि second lecture देखना पड़ेगा इस series का first lecture was on rearrangement second lecture was on nucleophile and electrophile nucleophile ने attack किया तो definitely ये बन जाएगा plus ये बी चीज बहार निकल रही है as a nucleophile अगर nucleophile ने attack किया तो बहार निकल भी क्या रहा है nucleophile जो चीज निकल रही है उसको नाम देते हैं leaving group छोड़ के जाने वाला group this is my leaving group अब ध्यान से समझना ध्यान से समझना जितनी आसानी से जितनी easily जितनी easily leaving group will leave जितनी आसानी से ये leaving group निकलेगा उतना ही तेज मेरा ये reaction होने वाला है मानलो किसी nucleophile ने attack किया और B निकलना ही नहीं चाहता मेरा nucleophile तो attack कर रहा है बट B इतने अच्छे से bond बना रखा है A के साथ कि ये निकलना ही नहीं चाहता तो मेरा reaction नहीं हो पाएगा यानि मेरा rate of reaction मेरा rate of reaction directly depend कर रहा है leaving group या leaving tendency पे किस tendency पे? leaving tendency पे कितनी आसानी से कोई group B इस A को leave करेगा उतनी तेज मेरा reaction होने वाला है बहुत important चीज़ है मेरा rate of nucleophilic substitution reaction is depending upon leaving tendency of the group leaving tendency of leaving group leaving tendency of leaving group कितनी आसानी से ये B छोड़के जाना चाहता है A को तभी ये nucleophile A के साथ attach उपाएगा अब इतना आपको पता होना चाहिए nucleophile ज़रूरी नहीं है ये negative charge हो loan pair हो तो भी nucleophile यानि neutral nucleophile भी होते हैं वो सारी बाते हमने कर रखी हैं in nucleophile and electrophile वाला lecture lecture number 2 in reaction mechanism group is a better leaving group ये चीज हमने basically आज देखनी है और इस पे सवाल करने है कौन सा ग्रूप आसानी से लीव करेगा कौन सा ग्रूप मुश्किल से लीव करेगा ये सारी चीज़े हमने देखनी है चले तो अब आते हैं अपने main topic पे leaving group tendency पे कौन सा ग्रूप लीव करेगा कौन सा ग्रूप मुश्किल से लीव करेगा इसी पे सारी discussion आज हमारी होने वाली है in nucleophilic substitution 1 nucleophilic substitution के बाकी सभी substitution के हमारे दो-दो lectures पे बात किया हमने nucleophilic पे most probably 3 से 4 lecture लगेंगे including this one तो आज पहला है इसके बाद 2 या 3 और lectures लग सकते हैं दो तो definitely लगेंगे तीसरे के लगने की भी पूरी-पूरी आशंका है चलो points देखते जाएंगे और उन्हें follow करते जाएंगे point number one point number one देखो अगर मेरा leaving group anion है if my leaving group is anion अगर मेरा leaving group anion है देखो न, nucleophile मेरे क्या क्या थे anions थे, negatively charged थे, neutral भी थे बट अगर leaving group मेरा anion है for example अगर मेरा leaving group anion है for example मैं बात करूं Rx मेरे पास Rx है where x is definitely halogen where x is halogen इस पे कोई nucleophile आया इस पे किसी nucleophile ने attack किया ये nucleophile को लिखने का तरीका है NU negative और उपर एक lone pair दिखा देते हैं एक negative charge मतलब दो electron definitely तो होगा क्या सरी ये बनना चाहिए R NU plus x negative x negative मतलब ये CL negative हो सकता है BR negative हो सकता है F negative हो सकता है I negative कुछ भी Rx था alkyl halide कोई था उस पे एक nucleophile ने attack मारा तो यहाँ पर CL negative BR negative F negative I negative ये चीज़ें definitely बाहर निकलनी चाहिए तो ये मेरा leaving group है This is my leaving group This is my leaving group अब देखना कोई भी group leave करेगा कोई भी group leave करेगा तो leave करने के बाद अगर वो stable हो रा है अगर ये group leave करने के बाद stable हो रा है तो वो चाहेगा जल्दी leave करना तो मेरा कहने का मतलब क्या है If leaving group was NIN more stable the anion more stable the anion is faster it will leave faster it will leave जो ये anion बना निकला इस से Rx से, जो x negative बना वो जितना stable होगा, उतनी जिल्दी वो लीव करना चाहेगा, अगर ये अनस्टेबल होगा तो वो इसे छोड़के कभी जाएगा ही नि, तो जितना stable anion है, उतना faster वो लीव करेगा अब सर बात आती है, F negative C L negative BR negative और I negative में सबसे stable कौन है तो अगर आपको ये नहीं आता तो बहुत बड़ी दिक्कत की बात है, यानि आपने chemistry कभी पढ़ी ही नहीं, याद रखेंगे मेरा I negative, बताएंगे क्यों BR negative CL negative और F negative, ये order है stability of anion का order of stability इस case में Hello जन्स के anion के stability का order ये है याद रखना, क्यों? ध्यान से देखना रीजन समझो यार, अगर आता है बहुत बड़ी है, आना चाहिए, नहीं आता थुड़ी दुक्की बात है यानि chemistry पे आपका ध्यान ही निरा दो चीजें हो सकते हैं, या तो हम चलते हैं along period along period या हम चलते हैं down the group यही होती है अगर मैं periodic table में चल रहा हूँ, तो मैं along period चलूँगा या down the group चलूँगा अगर एनायन की stability अगर एनायन की stability चेक करनी है, down the group अगर एनायन की stability चेक करनी है, down the group तो नीचे नीचे जाते हुए एनायन की stability, increase होगी क्यों होगी भी? increase होगी क्यों? negative charge है किसी atom पे वो negative charge जितने ज्यादा volume में फैलेगा वो उतना stable होगा यार मान लो ना वह रपस कोई body है तो मुने उसे negative charge दिया वो negative charge छोटी सी जगा में आ गया तो repulsion बढ़ेगी unstable होगा जितनी बड़ी जगा पे वो negative charge फैलेगा उतना ज्यादा stable होगा हमें पता है i negative i n बहुत बड़ा है सभी पे single negative charge है बट i का size बहुत बड़ा है size बड़ा है इसलिए जब down the group जाते हैं तो हम क्या देखते हैं याद रखना size देखेंगे हमेशा size increase होगा stability increase होगी असल में f negative कोई ज्यादा unstable चीज नहीं है ये भी stable है क्यों हमने याद है आपने पड़ा था electro negative पे negative charge हो तो वो stable होता है electro negative पे negative charge हो तो वो stable होता है बट वो हम कब देखते हैं along the period हमेशा क्यों period के along size ज्यादा change होता है नहीं size कहां बढ़ता है down the group तो याद रखना stability देखनी है down the group तो आप देखेंगे size of the iron और आपने stability देखनी है along the period तो आप क्या देखेंगे electro negativity इसकी बाद हमने बहुत बार कर रखी है electro negativity तो अगर मैं बुलता है याद इसमें OH negative और NH3 negative में stable कौन है तो O पे negative है और N पे negative है O पे negative है और N पे negative है और oxygen ज्यादा इस तरफ आता है oxygen electro negative है उस पे ज्यादा negative charge तो ये वाली चीज ज्यादा stable है तो आपने stability of NIN जब देखना है तो अगर नीचे की तरफ जा रहे है NIN तो size पे depend कर रहा है इस case में stability order देखेंगे और अगर मेरे along the period जा रहे हैं तो क्या देखना है तो आपने electro negative है देखना है इस चीज को याद रखो इस चीज को याद रखो अगर पता था बहुत बढ़िया नहीं पता दोसो या गलत बात है गलत बात है periodic trends तो आपने दस्वी में भी मेरे ख्याल से कर रखे है चलो खेर तो मुझे पता लगा जितना stable निकलने के बाद ये होगा उतनी जल्दी निकलना चाहेगा उतनी जल्दी निकलना चाहेगा तो मेरी तेज कौन सा reaction होगा अगर मैं बोल दूँ अगर मैं बोल दूँ मिरे पास है CH3 CL और एक है CH3 I दोनों पे किसी नुकलियोफाइल ने मानलो OH- ने अटैक किया दोनों पे किसी नुकलियोफाइल OH- ने अटैक किया तो भाई जल्दी कौन सा reaction होगा definitely जल्दी इसके साथ reaction होगा नुकलियोफाइल सेम है compound भी सेम है बस यहाँ CL लगा यहाँ I लगा है तो मेरे पास रह क्या गया यार मैं leaving group देखूं कौन सा असानी से जाएगा तो यह चीज मेरी असानी से जाएगी यानि यह reaction is faster this reaction would be faster and this reaction would be comparatively slower please इस चीज को याद रखेंगे मेरा पहला point छोड के जाने वाली चीज अगर अनियन है तो जितना stable अनियन उतना तेज मेरा reaction हलाइट्स की बात करूँ यह मेरा stability order है सबसे ज़्यादा stable क्यों same charge बड़े size पे तो ज्यादा stable है down the group यह देखते है along the period क्या देखते है जो इतना ज्यादा electro-negative उस पे negative charge is stable अगर ऐसा कुछ होता OH-negative और NH3-negative तो मुझे क्या फता लग जाता तो यह OH-negative ज्यादा stable है क्यों O ज्यादा electro-negative है उस पे negative charge is stable तो यह चीज़ याद रखेंगे बहुत important है चलो एक step आगे चलते है let's move one step ahead सवाल देता हूँ एक let's move one step ahead किसी पे बात कर रहे है ions पे बात कर रहे है anion leaving group अगर मेरा anion है तो एक सवाल देता हूँ चलो अगर मैं बूलू अच्छा यह तो पता लग गया न OH negative और इसमें किसी ने बताया OH negative और NH2 negative में कौन सा ज्यादा stable anion है तो बहुत simple सी बात है हीली भी ब, क, न, O इस तरफ जा रहे है यह कौन सा है यह इस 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 पीरियड पीरियड में इस तरफ जा रहे है तो जितना ज्यादा electro negative उतना ज्यादा anion stable this is more electro negative than this दोनों पे single negative charge है तो मैं बोलूँगा my OH negative anion is more stable than NH3 negative मेरा OH negative anion ज्यादा stable है NH3 negative से बहुत simple सी बात है यार इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए तो अगर मैं सवाल बोलूँ CH3 NH2 और CH3 UH दोनों पे same nucleophile ने attack किया दोनों पे same nucleophile ने attack किया तो तेज reaction कौन सा होने वाल है अगर यह attack करेगा तो मेरे पास compound बनेगा यह attack करेगा तो यह बज़ेगा CH3NU प्लस OH negative हमने देखा दोनों में NIN बाहर जा रहा है ज्यादा stable NIN यह है तो यह आसानी से बाहर जाएगा इस reaction वोड़ बी faster इस reaction वोड़ बी faster यह मेरा reaction fast होने वाल है यह मेरा reaction तेज होने वाल है इस चीज़ को हमेशा याद करके चलेंगे चल second step पर आते है second step पर आते है चल point number two जो आपने याद रखना है point number two पहले हमने देखा अगर मेरे leaving group NINs है तो जितना stable NIN उतना तेज मेरा reaction होने वाल है because stable NIN यह आसानी से निकला उतना तेज मेरा reaction है second जितना weak मेरा base है जितना weak मेरा base है उतना अच्छा उतना better उतना better वो leaving group है इसको निहान से समझना leaving group उतना better है for example निहान से समझो अगर मैं बात करूँ मेरे पास है HF HCL HBR और HI जितना दोनों चीज़े related है NIN की stability और ये चीज़े दोनों related है weak base जितना इसमें से सबसे weak base कौन से है खुद सोच के बताओ सबसे strong base कौन से है सबसे strong base कौन से है जितना से सोच के बताना सबसे strongest base कौन से है मेरा मेरे पास सबसे strongest base इन में से कौन सा है सोच के बताओ यार सबसे आदा acidic क्या है देखो न मेरा HI सबसे acidic है फिर HBR फिर HCL फिर HF ये मेरी acidity का order है acidity का order है भई acidity का order क्यों acidity क्या होती है H positive provide करना तो अगर इसने H positive provide किया तो ये क्या बन जाएगा I negative इसने H positive provide किया तो ये बन जाएगा BR negative इसने किया CL negative F negative और ये order तो हमें पता है ये ज्यादा stable है तभी इसने अपना H positive खो दिया I negative सबसे ज्यादा stable है ये अपना H positive आसानी से देदेगा I negative बनने के लिए तो ये मेरा acidity का order है This is my acidity order और जब acid निकल जाता है जब H positive निकल जाता है तो क्या बनता है conjugate base conjugate base यहाद से देखो ना जब acid निकल जाता है H positive निकलता है तो क्या बचता है conjugate base यहाँ क्या बचा I negative यहाँ BR negative यहाँ CL negative यहाँ F negative Q H positive तो गायब हो गया base acid strong हो तो conjugate base क्या होता है weak यह तो सब को पता ही है जितना strong acid it will give उतना ही weak conjugate base जितना strong acid उतना ही weak conjugate base देगा यह था मेरा strong acid यह weakest base this is my weakest base और अभी हमने देखा I negative is strongest leaving group यानि जितना weak base होगा उतना better वो leaving group होगा यह order तो हमें पता है तो दोनों चीज़े interrelated है आप leaving group कितना अच्छा होगा इसे दो चीज़ों से जच कर सकते हैं दोनों आपके हाथ में है जो आसान लगे anion ज्यादा stable है तो वो अच्छा leaving group और weak base है weak base है तो अच्छा leaving group हमने देखा यह strongest acid था तो इसका conjugate based weakest और यही मेरा क्या होता है अच्छा leaving group तो दो criteria आपको मिल गए और इनी दो criteria's पे I hope यह लिख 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 होगा इनी दो criteria's पे leaving group के tendency based है बेस्ट है बेस्ट है बेस्ट है नम्बर वन पहला stable is the anion stable is the anion कौंसा anion leaving anion better is the leaving group better leaving group और या फिर weaker the base यह weak base is a better leaving group better leaving group यह वाली चीज कभी use होती है यार जरूरी नहीं है nucleophile मेरा anion हो मेरा h2o और nh3 भी मेरा leaving group हो सकते हैं और यह दोनों क्या है these are nucleophile nucleophile हमें पता है nh3 is more basic अगर मैं basic nature की बात करू nh3 is more basic than h2o तो मेरा better leaving group कौन होगा this is better leaving group याद रखेंगे star mark करके this is better leaving group then h2 ज्यादा basic कं basic for example आपको सवाल दे दिया for example आपको मैंने सवाल दिया इस पे nucleophile ने अटाक किया इस पे भी same nucleophile ने अटाक किया कौन सा reaction तेज होगा देखो nucleophile ने अटाक किया तो होगा क्या ये bond लेके electronegative oxygen और nitrogen ये bond लेके as h2o बहार आ जाएंगे और as nh3 बहार आ जाएंगे यहां क्या बचेगा negative charge यहां क्या बचेगा positive charge इसने bond लेके अपने पास ले लिया तो h2o बहार आ गया nh3 बहार आ गया यहां बचा positive charge उस पे nucleophile अटाक कर देगा यानि क्या बनेगा c2h5nu और यहां भी बन जाएगा c2h5nu बोल रहा है कौन सा reaction तेज हो रहा है definitely ये वाला reaction is faster because इसमें ये जो चीज बना जो मेरा leaving group था it is more basic stronger is the base better is the leaving group तो star mark करके ये भी चीज याद रख लेंगे star mark करके ये भी चीज याद रख लेंगे अब एक और चीज बताने वाला हूँ एक और चीज बताने वाला हूँ second point से related ही है basic nature से related ही है याद रखेंगे organic में organic में अगर मैं बात करूँ acidic strength की हमने पहले भी शायद बात की थी acidic strength की तो सबसे strong acid होते है acidic acid सबसे strong है इसके बाद HCOOH अगर मैं silphonic acid बनाऊं तो ये होगा न silphonic acid अगर बच्चों को तुम्हें पता नहीं है this is my silphonic acid उसके बाद HCOOH उसके बाद उसके बाद phenols का नंबर आ जाता है इस order को याद रखेंगे this is my acidic order for organic acids छोटा सा order है हाला कि बहुत इसमें variables आते हैं बढ़ इस order को आप याद रखेंगे आपके आने वाले सवाल आसान हो जाएंगे आपके आने वाले सवाल आसान हो जाएंगे क्या ये चीज़ याद रखेंगे अगर ये strongest acid है और इसने ह-positive निकाल दिया ध्यान से देखो ना strongest acid है ह-positive निकाला तो इसका conjugate base क्या बन जाएगा SO3 negative इसका conjugate क्या बन जाएगा देखो ना HCOOH अगर मैं इसे बनाऊँ HCOOH तो ये क्या बन जाएगा CO3 CO2H negative ये बन जाएगा C double bond O negative ये बन जाएगा O negative ये क्या है conjugate base strong acid weak base यानि these are conjugate base conjugate base और हमें पते है जितना weak base उतना better leaving group तो गर मैं leaving group बोलू मेरा leaving group tendency इसकी सबसे ज्यादा ये order मेरा इनका leaving group tendency का बन गया strong base strong acids weak conjugate base strong acid weak conjugate base यानि leaving group का character क्या है ऐसा हो this is leaving group character conjugate base तो ये weak है weak conjugate base better leaving group ये leaving group character इसे याद रखेंगे इससे बहुत सवाल आएंगे for example एक question दू में for example एक question करेंगे सभी करेंगे सभी से हो भी जाना चाहिए मुझे बोल रहा है which arrange the following in leaving group character arrange the following in leaving group character this is a this is b and this is this is C बोह रहा है, arrange the following in the leaving group character leaving group character, अभी अभी पड़ा सबसे अच्छे acid, sulfonic acid तो उसका base सबसे weak तो this is weakest base, this is best leaving group उसके बाद number आता है बेंजीन के ओपर COH लगए strong acid second best leaving, this is best leaving group, this is second best leaving group, उसके बाद भी फिनोल्स का number आ रहा था तो this is third, तो सबसे अच्छा leaving group मेरी leaving group tendency क्या होगी, B की सबसे अच्छी, C की इससे अच्छी और सबसे कम A की this is my leaving group tendency this is my leaving group tendency अब ऐसे सवाल हो मेरी थोड़ा सा खेलेगा वो आप से सबसे important points टार मार्क करके लिखें हम जानते हैं एक एनाइन स्टेबल कब होगा एनाइन स्टेबलाइज़ेजेज इस इफ इट कैन इफ इट कैन डिसपर्स डिसपर्स इट्स नेगेटिव चार्ज ये बात पता है सबको जितना negative charge फैलाएगा उतना ज़्यदा stable होगा यह तो बात हमने GOC में बहुत की थी मेरा carbocation कब stable होता था जब उसके पास plus i वाले group लगे हो वो उसको electron दे यानि उसका positive charge कम हो रहे तो वो stable होगा तो मेरा NIN कब stable होगा जब उसका negative charge कम हो तो अगर मैं आपको सवाल दूँ arrange the following in arrange the following in the increasing order of or decreasing order of tendency of leaving group या arrange करो best से worst arrange मेरा सवाल है arrange the leaving group from best to worst from best to worst कि सबसे अच्छा कौन है उससे कम उससे कम उससे कम हमें पता है जितना ज़्यादा stable NIN उतना बढ़ी है leaving group तो मेरा option है पहला ही this is A this is B this is C यह तो आपने सारे एक जैसे बना दिये यह क्या बात है यहां लगा है CL यहां लगा है CH3 बोड़े best leaving group कौन सा होगा best leaving group वो अगर इतना उतना होता होता तो यह तो सेम है अब मैं देखूंगा इन NIN पे negative charge सबसे ज़्यादा disperse का हो रहा है अगर मुझे पता है CL minus high effect दिखाता है यानि यह electron खीच रहा है यानि यह negative charge disperse हो रहा है यहां पर CH3 plus high effect दिखा रहा है यह electron दे रहा है यानि यह negative charge बढ़ रहा है unstable हो रहा है और यह तो बिचारा simple ऐसे बढ़ है तो सबसे ज़्यादा stable मेरा NIN B उसके बाद A और सबसे unstable electron पहले से negative charge था और मिल रहा है C तो this is my stability of iron और यही मेरी क्या होगी leaving group tendency सबसे आसानी से leave करेगा group यह उसके बाद यह और सबसे मश्किल से यह because यह unstable हो रहा है अगर unstable है तो छोड़ेगा EQ अपने साथ जाएगा EQ बहर राइट तो यह चीज़ें ध्यान से समझ आ जानी चाहिए आपको because यह base बनेगी SN1, SN2 reaction में सवाल करने का nucleophilic substitution में nucleophile की strengths तो हम देख चुके थे nucleophile और electrophile वाले में अगर nucleophile same है अलग-अलग nucleophile attack कर रहे हैं तो मुझे पता है कौन सा strong, कौन सा weak कि हम बात कर चुके हैं पट अगर nucleophile same थे तो किस पे जाएंगे leaving tendency पे same nucleophile ने attack किया तो मैं देखूंगा कौन सा group आसानी से leave करके reaction को taste करेगा तो this was my first lecture on nucleophilic substitution बाते समझ में आनी चाहिए I hope चीज़े clear हो रही है इसके बाद minimum दो और maximum तीन lecture होंगे nucleophile like substitution में उसके बाद हम जाएंगे addition में फिर elimination में और फिर शुरू करेंगे जिसमें बहुत मजाने वाल है main chapters अपने main तो बोलना नहीं चाहिए मैं supplementary chapters बोलूँगा because वहाँ जाने के बाद मैं सारे पिछले reference दूँगा उस lecture में ये किया था क्या करेंगे hydrocarbons शुरू करेंगे alkynes, alkynes, alkynes की बाते करेंगे कैसे बने क्या properties हैं किसके reaction के साथ क्या होगा इस सारी बाते करेंगे राइट चलो मिलते हैं अगले lecture में तब तक के लिए पढ़ते रहें जाएँ